यूपी के पोर्मुखे मंत्री और सफवाद धेक्ष अकिलेश यादव कारिक्रम को सम्भूदेत करक्रिके सुने नेता जी जब से आये हैं सकार कम में हम सब के चेहरोए पर खुशी दिखाई दे रही है और हम जितने लोग यहां बैठे हैं सामने कोई ऐसा नहीं है जिसको नेता जी ने हम सब को पहचान न दियो और नेता जी की बज़े से आज हम सब का सम्मान है इसलिए नेता जी का बहुत बहुत धन्यवाद साथी साथ मैं बहुत सारे वक्ताओं को सुन ला थे क्योंकि बहुत सारे वक्ताओं ने अपनी अपनी तरीके से बात रखी है उन सबसे जुड़ता हुआ उन सबसे आगे जो राजनीत के उस पार जो सीशक है किताब का क्योंकि माइक पीशे अच्छा नहीं था सुन नहीं पारा था कि क्या किसी ने कहा होगा लेकिन जो मैं सबसकता हूं इतनी किताब पढ़ने के बाद और इतने लोगों की इसमें विशार आये हैं यह ने केवल समाजवादियों को प्रेडित करेगी किताब बलकि आगे आने वाली पीड़ी और नौजमानों को प्रेडित करने का काम दरेगी और कभी के भी हम नए लोग सोचते हैं कि राजनीत के उस पार जवाब यहीं आता है कि राजनीत राजनीत के उस पार क्या है वह राजनीत और अगर हम राजनीत में उस पार क्या है तो जो समय बता रहा है वो यहीं है कि समाजवादी सरकार मैं अमरित मौसर समिती के सभी लोगों को बढ़ाई देता हूँ और शुकामदाई देता हूँ कि एक साथ इतने विशार आना एक साथ इतने लोगों को जोड़ना क्योंकि चाचा की उम्र के बारे में सब लोग कह रहे थे कि उम्र कितनी है उनकी जब आदरें हेमद शर्मा जी कह रहे थे बोले कि उनकी उम्र इतनी नहीं इतनी है और वो कफी भी पीने जाते हैं मैं तो यह कहूँगा कि हेमद शर्मा जी अपनी उम्र से उनकी उम्र नाप रहे है आप दस साली छोटे हैं और अब मैं जानता हूं चाजा का सुवाब कि कॉफी पीने और कोई दूसरा तो जाएगा नहीं है लेकिन एक बात सच है कि कितने भी कड़क दिखें या नाराजगी हो लेकिन राजनीत में जो भावुक हो इनसान होता है वो शायद इन से जाद है भावुक नेता हमने नहीं देखा और अगर नेता भावुक है और नेता जी जैसा नेता भी भावुक और और पार्टी में हो त इसलों क्त na जितने भी साथ याईं जितने भी लोगों समाजवादी में धन्यवाद देता हूं मंचों जमेश सभी संवादे लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद क्योंकि आपकी की वजए से इतना अच्छा कारकरम हो पाया है समभव हुआ है बहुत बहुत बधाई इस किताब के लिए जो ना केवल हमें बहुत सारे लोग को हमेशा प्रेरित करती रहेगी बहुत बहुत बधाई तो लखनाउसे कारकरम के सीधी तस्वीरे आप देखी हकलेश यादों को आप सुल रहे थे